नमस्कारम सद्गुरु। सोशल मीडिया में एक वीडियो काफ़ी सर्कुलेट हो रहा है, जिसमें आपने श्री कृष्णा के बारे में जो कहा है, उसे गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है और कई लोग उसे सच मानकर आपके बारे में बुरी बातें बोल रहे हैं और ऐसा पहले कई बार हुआ है। ऐसा क्यों है कि लोग इन हरकतों की सच्चाई को नहीं समझ पाते?
Ah,
हाँ किसी व्यक्ति ने ये, किसी व्यक्ति ने लीला कार्यक्रम का एक वीडियो लिया। लीला कार्यक्रम का आयोजन किया गया था कृष्ण के प्रति हमारी गहरी सराहना और भक्ति की वजह से।
as
वो योग की सबसे उल्लासपूर्ण, शानदार और रंगीन अभिव्यक्ति हैं। तो ये आठ दिनों का एक अंतरंग कार्यक्रम है, कई बातें कही गई हैं। वो एक वीडियो लेते हैं और उसे बदमाशी से एडिट करते हैं और ऐसा बना देते हैं, जैसे कोई बहुत ही गलत बात कही गई है। गलत बात से उनका मतलब ये है, मैं बात कर रहा हूँ कृष्ण और यशोदा की, जिन्होंने माँ के रूप में उनका पालन किया। और मैं कहता हूँ कि शुरुआत में हालाँकि वो एक माँ के रूप में वहाँ मौजूद थीं, पर कुछ समय के बाद वो उनकी प्रेमी बन गईं। उनके अनुसार प्रेमी का मतलब है किसी के साथ बिस्तर पर जाना। उन्हें यह समझ में नहीं आता कि कृष्ण खुद प्रेम है। कोई भी ऐसा नहीं है जो उनका प्रेमी ना हो। हर कोई वहाँ केवल उनके प्रेमी के रूप में ही हो सकता है, किसी और रूप में नहीं। दुर्भाग्य से उनके हिसाब से प्रेमी का मतलब है कामुकता, और उन्हें यह बात बुरी लग रही है। कुछ लोगों को वाकई बुरा लगा, मुझे उनके लिए खेद है, लेकिन बाकी लोग शातिर हैं, वो इन चीज़ों को बना रहे हैं। उन्हें पता है कि उन्होंने वीडियो को इस तरह से क्यों एडिट किया है, इसे जानबूझकर शैतानी से एडिट किया गया है। तो जो लोग वाकई कृष्ण को चाहते हैं और उनसे प्रेम करते हैं, मैं एक बार फिर आपके लिए इन शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आप ऐसे हैं तो आप आश्वस्त हो सकते हैं कि मैं कृष्ण के खिलाफ कुछ भी नहीं बोलूँगा या किसी भी व्यक्ति के खिलाफ। कृष्ण उनसे जुड़ने का कोई और तरीका है ही नहीं, सिवाय एक प्रेमी के रूप में। तो जब यशोदा को यह एहसास हुआ कि वो जिस बच्चे पर अपना अधिकार जताती हैं और जिससे वो इतनी मंत्रमुग्ध हैं, जब वो बड़े हुए तो उन्हें धीरे-धीरे उनके गुणों का एहसास हुआ। वो समझ गई कि उनसे जुड़ने का एकमात्र तरीका है उनसे प्रेम करना, और वो उनकी प्रेमी हैं। किसी के प्रेम में होना, दरअसल यहाँ तक कि एक प्रेमी युगल जब वाकई प्रेम में होते हैं तब उनके बीच कामुकता नहीं होगी। वो बस यूँ ही वहाँ होंगे, बस हाथ पकड़कर बैठना ही सब कुछ होगा, उनका संबंध ऐसा बन जाएगा। तो यहाँ तक कि वो लोग जो शारीरिक आकर्षण के कारण साथ आए हैं, यहाँ तक कि वो भी ऐसे बन जाते हैं। यहाँ कृष्ण प्रेम का एक साकार रूप है। कोई भी उनका प्रेमी बने बगैर कैसे रह सकता है? हर कोई। उनकी माँ, उनकी दादी, दोस्त, पुरुष, महिला, बच्चे, गाय, सभी उनसे प्रेम करते हैं, क्योंकि वो सिर्फ़ ऐसे ही हो सकते हैं। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो आप उनके प्रेमी हैं। अगर आपको ये नहीं समझ आता तो मुझे काफ़ी खेद है। आप में से जो लोग वाकई सोचते हैं कि मैंने इसके खिलाफ कुछ कहा और आपको बुरा लगा है, मैं माफ़ी माँगता हूँ। कृपया इस गलतफहमी को सुधार लें, ऐसा नहीं है। लेकिन जो लोग शैतानी से ये कर रहे हैं, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? कम से कम जब कृष्ण की बात आती है, अपने दिल में थोड़ा प्रेम लाइए। ये शैतानियाँ और नफरत फैलाने के काम जो आप हर समय करते हैं, ये ना करें। उनके बारे में क्या कहें?